हाँ चलिए जी, a very warm welcome to all of you. एक बार फिर दोबारा से आप सभी लोगों का स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है ssc GURU। जी हाँ, ssc GURU हो जाओ शुरू। फटाफट से देखिए, समय हो चुका है, आठ बज चुके हैं। फटाफट से सभी कैंडिडेट्स आते जाइए, जो भी लोग आते जा रहे हैं फटाफट से मैसेज डालते जाइए कि सर हाँ हम आ चुके हैं, ताकि जल्द से जल्द हम लोग session को स्टार्ट कर पाए। जी हाँ, फटाफट से आते जाइए भैया और जल्दी से जल्दी मैसेज डालते जाइए। एक मैसेज ड्रॉप कर दीजिए जिससे कि पता चल जाए, जिससे पता चल जाया करे कि हाँ आप लोग आ चुके हैं। ठीक है, फटाफट से मैसेज डालते जाइए ताकि जल्द से जल्द हम लोग session को स्टार्ट कर पाए। reasoning के PYQs लगातार बेहतरीन तरीके से आप लोगों को करवाए जा रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोग परफॉर्म कर रहे हैं, अच्छा खेल रहे हैं। इसी प्रकार से आगे भी आप लोगों को खेलना है सवालों को। ठीक है, चलिए let's start the session. So this is all about me. My name is Arpit Yadav, MPhil in Commerce, teaching for SSC and Railway exam, taught in many states of India, 10 plus years teaching experience. 22 दिसंबर से जी हां दोस्तों नया बैच स्टार्ट हो गया है। आप सभी लोग इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं बढ़िया तरीके से। जी हां, आइकॉनिक फीचर की अगर बात करी जाए तो ये सारे फीचर्स हैं जो आइकॉनिक फीचर से, अगर आप अनअकैडमी के आइकॉनिक फीचर से जुड़ते हैं तो ये सारे फायदे आप सभी लोगों को मिलते हैं। इसका फायदा आप सभी लोगों को जरूर लेना चाहिए। Ask a Doubt फीचर का इस्तेमाल करिए, जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप लोग पूछ सकते हैं हमसे डायरेक्टली तौर पे क्वेश्चन को क्रॉप करके। मान लीजिए आपका कोई भी क्वेश्चन है, ठीक है, सिंपल सा है एकदम, क्वेश्चन को क्रॉप करिए, ठीक है, और क्रॉप करके डायरेक्टली तौर पे आप हमें भेज दीजिए, ठीक है, हम आपको उसका जल्द से जल्द सॉल्यूशन प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, देखिए प्लस से अगर आप लोग जुड़ते हैं तो प्लस से जुड़ने पर ये सारे बेनिफिट्स आप लोगों को मिलते हैं। You will get a weekly test, study planner, study material, expert guidelines, test analysis, personal guidance, ये सारी चीजें आपको मिलती हैं प्लस से जुड़ने पर। ठीक है, इसके बाद में टेस्ट सीरीज की अगर बात करी जाए, ये देखिए कितनी बेहतरीन टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए दी जा रही है। इस टेस्ट सीरीज का फायदा आप सभी लोग जरूर लीजिए। ssc एस्पिरेंट्स के लिए बढ़िया टेस्ट सीरीज आई हुई है। रेज अ हैंड फीचर का इस्तेमाल करिए, जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप लोग पूछ सकते हैं रेज अ हैंड फीचर का इस्तेमाल करते हुए। ssc कॉम्बैक्ट में हिस्सा जरूर लें। 26 दिसंबर को दोपहर 12 बजे पर बढ़िया कॉम्बैक्ट होने वाला है, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में रहेगा। क्यूए मैराथन आप सभी लोग इसको अटेंड कर सकते हैं। ssc exams के सब्सक्रिप्शंस की अगर बात करी जाए, अर्पित वन कोड लगाइए, ARPIT, और अर्पित वन कोड लगा करके 10% का डिस्काउंट पाइए। ठीक है, ये सारे सब्सक्रिप्शंस के प्राइजेस हैं और इन सभी के ऊपर इंस्टेंटली आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाता है और अर्पित वन कोड लगा करके आप इसका फायदा ले सकते हैं। ठीक है, रिपोर्ट एंड विन, अगर आपको लगता है वीडियो में कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर जाकर के, ठीक है। डेली बैचेस की डिटेल्स की अगर बात करूं, सबसे पहले सुबह 11 बजे, फिर दोपहर 12 बजे, फिर शाम को 7 बजे, फिर रात को 8 बजे, फिर रात को 9 बजे पर सारे बैचेस लगातार आप लोगों के लिए चल रहे हैं। Reasoning यूट्यूब, reasoning यूट्यूब, ठीक है, दो दो यूट्यूब पर और तीन बैचेस, तीन क्लासेस आप लोगों को ऐप पर प्रोवाइड हो रही हैं, ठीक है। तो सभी का बढ़िया तरीके से आप लोग फायदा लीजिए रहिए। ऑल सेट, तो भैया लेट्स क्रैक इट. चलिए, और क्वेश्चन हमारा लास्ट कौन सा हुआ था एक बार मुझे जरूर सूचित करें। हमारा जो सेट चल रहा था reasoning का, वो हमारा 19 नंबर सेट चल रहा था, है ना, 19 नंबर। और 19 नंबर सेट के अंदर हम लोगों ने लास्ट क्वेश्चन जो किया था वो उस पर भी हम लोग पहुंचते हैं बहुत जल्द। देखिए बच्चे जुड़ते जा रहे हैं लगातार बढ़िया तरीके से, ठीक है। <clears throat> यहां से हमने सेट की सुबह शुरुआत करी थी और इसके बाद हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस लगाए थे, ये था, है ना। और यहीं से ही आगे बढ़ते हुए हम लोग लगातार बढ़िया तरीके से सवालों को लगा रहे थे और यही क्वेश्चन हमारा लास्ट हुआ था। 25 नंबर सवाल था सुबह के टाइम पर, 25 क्वेश्चंस हम लोगों ने करी थे, यही 25वां लास्ट क्वेश्चन हमारा हुआ था, ठीक है। तो जो लास्ट है वो यहाँ का पहला है, ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। तो टूल्स में जाकर के टाइमर आप लोगों के लिए लगाता हूं ताकि बढ़िया तरीके से आप लोग आंसर कर पाए। ये लीजिए टाइमर लगा दिया गया है, शुरू हो जाएगी भैया फटाफट से, ये लीजिए। तब तक मैं देखता हूं कौन कौन कैंडिडेट्स मेरे साथ में जुड़ चुके हैं। चलिए जी, मेरे साथ में मैं देख पा रहा हूं, मेरे साथ में पंकज राजपूत जी जुड़ चुके हैं सबसे पहले, उसके बाद में Vikas Pathak, hi good evening sir, very good evening. Ramesh Kumar official आ चुके हैं, good evening sir, very good evening Ramesh. Hello sir, sir आप पंजाब से हैं? नहीं, मैं पंजाब से नहीं हूं, मैं उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूं बेटा। हम्म, फटाफट से लगाना शुरू करिए क्वेश्चन को, जबरदस्त तरीके से खेलेंगे इन सवालों को और झेलेंगे इस सवालों को, ठीक है। हम्म, चलिए जी, टाइमर हुआ है यहां पर खत्म। देखते हैं इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होना चाहिए। देखिए ए ई आई ओ यू, देखिए ऐसे जिगजैग में चल रहा है, तो सिंपल सी बात है यहां पर क्या होने वाला है, आई होने वाला है, ठीक है। यहां 26 तो यहां 22, 26 में से 4 गया 22, 22 में से 4 जाएगा तो कितना बचेगा 18, 18 में से 4 गया तो 14 और 14 में से 4 गया तो 10। तो आई बटे 18 इसके लिए बिल्कुल सही होगा जो बी ऑप्शन पे दिया हुआ है। Perfect answer, right answer I बटे 18, ये हो गया इसके लिए सही जवाब, परफेक्ट आंसर।
आदर्श कुमार जय हिंद सर, जय Hind. Short gaming hello sir, hello बेटा, हेलो, दुआ सलाम, नमस्ते, गुड इवनिंग, ये सब हो गया। अब बेटा सवालों पे उतरो, it's time to celebrate the questions. अब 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 कोई समय नहीं रह गया है सवालों को सॉल्व करने का, इसलिए सवालों पर उतरिए, जमीनी हकीकत पे उतरिए। जी हाँ, अगला सवाल 26 नंबर स्क्रीन के ऊपर लगाया गया है, 26 नंबर। नमामि गंगे हर हर गंगे करते हुए सवालों को लगाना है। जी हाँ दोस्तों, ये लीजिए, जूम इन किया है, अब देखिए बढ़िया नजर आ रहा होगा सवाल एकदम, ठीक है। अब किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। चलिए टाइमर भी खोल दिया गया है, फटाफट से क्वेश्चन करना शुरू करें। जबरदस्त तरीके से करना है इन सवालों को, बेहतरीन तरीके से। चलिए जी देखें भाई, देखो इसके अंदर कुछ मत करो, सिंपल सी बात है। इन सभी ये जो आसपास के जितने नंबर दिए ना, इन सब का एडिशन कर दो तो 121 हो जाता है, ठीक है। ऐसे ही ये जो आसपास के नंबर हैं इन सब का एडिशन कर दो तो 79 हो जाता है। अब ऐसे ही इन सभी के आसपास के नंबर का टोटल करोगे तो बीच में नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो वो जो नंबर्स हैं वो क्या है, देखो सबसे पहले छप्पन है, छप्पन के बाद आठ है, आठ के बाद नौ है, नौ के बाद सात है, यही तो नंबर है। इन सबका एडिशन करो आराम से बढ़िया तरीके से, क्या दिक्कत है। देखो नौ और छह कितना हो जाता है पंद्रह, और आठ और सात भी कितना होता है पंद्रह, पंद्रह पंद्रह कितना हो गया तीस, तो जीरो हासिल लगी तीन, पांच और तीन कितना होता है आठ, कितना आ गया अस्सी आ गया। तो ये लीजिए बी एस सी इसके लिए बिल्कुल सही है, परफेक्ट आंसर है, राइट आंसर है बी एस सी। हाँ भाई जी सर, बिल्कुल जी सर, कहने से काम नहीं चलेगा बेटा, आंसर करना पड़ेगा। हम्म सिंपल था, आसान था क्वेश्चन एकदम, और बढ़िया तरीके से आप लोग सवाल को लगा सकते थे। सिंपल एडिशन, नथिंग एल्स। चारों नंबर का टोटल करें 121, चारों नंबर का टोटल करें 79, चारों नंबर का टोटल करें 80। ये लीजिए 80 आ गया आंसर इसका, बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल 27 नंबर स्क्रीन के ऊपर है, 27 नंबर। क्वेश्चन को पढ़िए और उसके बाद करिए। ये लीजिए करिए, लगाएं।
राधे राधे गुरुजी, तेजस्वी टीचर, ये तेजस्वी टीचर हैं, अच्छा बहुत बढ़िया, ये तो बहुत अच्छी बात है, तेजस्वी हैं काफी। <laughs> चलिए इसमें अलग क्या होना चाहिए, देखिए माइक्रोस्कोप, कोई भी चीज मतलब अगर आपको बहुत ही क्लोजली देखनी है तो माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करते हैं। टेलीस्कोप भी इसीलिए जैसे लगा लेते हैं, दूर की चीज पास नजर आती है। पेरिस्कोप पारदर्शी, पारदर्शी या पारदर्शी। और स्टेथोस्कोप जो होता है ये आप इस्तेमाल करते हैं, कौन, ये डॉक्टर्स इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो स्टेथोस्कोप होता है, ये अलग चीज हो गई आपकी, ठीक है। हम्म, तो इसके लिए जो सही जवाब होना चाहिए वो होना चाहिए डी ऑप्शन। अच्छा, कुछ लोगों ने सी लगाया है, कुछ लोगों ने, हमारे बच्चों ने सी लगाने की कोशिश करी है या सी पर जाने की कोशिश करी है। अब वो क्यों किया है इसका वो कारण भी वही बताएंगे, इसका कारण बताने कोई और नहीं आएगा, इसका कारण भी आप ही बताएंगे कि आखिर ऐसा क्यों। फिर मैं उसको क्लियर करूंगा ना कि आखिरकार आप जो सोच रहे हैं वो क्यों गलत है, उसका कारण क्या है बेटा, है ना। अब जब तक अपनी बात रखोगे नहीं तब तक कैसे पता चलेगा। हम्म, देखो स्टेथोस्कोप जो होता है भाई, बाकी सब प्रकाश यंत्र हैं, ये भी कह सकते हैं आप कहीं ना कहीं, ठीक है। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, स्टेथोस्कोप ही इसमें अलग होगा, डिफरेंट होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल 28 नंबर स्क्रीन के ऊपर, 28 नंबर, चलिए लगाएं 28 नंबर, ये लीजिए करिए 28। रिया, ट्राउट, लैम्प्री, सैल्मन, इसमें अलग क्या है? कुछ लोग तो ये वर्ड ही पहली बार सुन रहे होंगे, हमारे बहुत सारे कैंडिडेट तो ये वर्ड ही पहली बार सुन रहे होंगे, सर ये चीज ही, ये कौन सी चिड़िया का नाम है, ये पहली बार सुन रहे हैं। हाँ, ये देखिए हमारे बीच में जुड़ चुके हैं कार्तिक बंसी सर जी मेरा राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। यूपीएससी सर को यूपी ट्वेंटी का सादर प्रणाम, वो भी एक सौ पचानवे देशों का अभिनंदन स्वीकार करने की कृपा करें। अच्छा आज नया जोड़ दिया, स्वीकार करने की कृपा करें, बिल्कुल। <laughs> चलिए इसमें क्या है, रिया, ट्राउट, लैम्प्री और सैल्मन, इसमें अलग क्या होगा? अब इसमें बहुतों को नहीं पता है, इसमें जो होगा वो रिया अलग होगा। क्या अलग होगा? रिया। रिया क्यों अलग होगा भाई? ट्राउट, लैम्प्री और सैल्मन ये तीनों जो होते हैं ये फिश के प्रकार हैं। It is a type of a fish, ये फिश के टाइप्स हैं, फिश के प्रकार हैं, ये आप कह सकते हैं, ठीक है। और रिया जो होती है ये अलग चीज होती है, ठीक है, रिया इसकी अलग चीज है, ये बाकी तीनों फिश के प्रकार हैं। जी हाँ। अगला सवाल उनतीस नंबर स्क्रीन के ऊपर, उनतीस नंबर, चलिए लगाएं उनतीस नंबर, करिए। सिस्टर को अगर हम लोग ये लिखते हैं तो अंकल को क्या लिखेंगे बताइए? चलिए जी आइए देखें इसमें क्या है। इसमें यह है सिस्टर को ये लिखा जाता है, देखो S I S T E R sister, sister को ये लोग लिख लेते हैं R H R S D Q, यही तो लिखते हैं। अब ये देखो इससे बनाने की कोशिश करें अगर आप लोग कहें तो, हाँ सर बनाइए। एस आता है उन्नीस पे, आर आता है अठारह पर, माइनस वन हुआ। आई आता है नौ पे, फिर माइनस वन। एस से आर के लिए फिर माइनस वन, टी से एस के लिए फिर माइनस वन, ई से डी के लिए फिर माइनस वन, आर से क्यू के लिए फिर माइनस, सब में से माइनस वन किया गया है। अब इसमें पूछा गया है किसके लिए, इसमें पूछा गया अंकल के लिए, U N C L E uncle. अब अंकल में से सभी में से एक एक माइनस करो, यू T U T, N में से ए गया एम, सी में से ए गया बी, एल में से ए गया तो के, है ना, और ई में से ए गया तो डी। ये लीजिए T M B K D, T M B K D, T M B D B K D कहाँ है, टी एम बी के डी, ये लीजिए ए ऑप्शन पे दिया हुआ है, बिल्कुल सही है, परफेक्ट आंसर है ए ऑप्शन। अब ये कितने लोगों ने दिया, तेजस्वी टीचर ने दिया, प्रभा देवी ने दिया, है ना, इतने लोगों ने दिया है, बहुत बढ़िया, कीप it up बेटा, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। अगला सवाल तीस नंबर स्क्रीन के ऊपर, थर्टी नंबर, चलिए लगाएं तीस नंबर सवाल, स्पीड में करिए क्वेश्चन को, चलिए लगाएं। इसके बाद तुरंत ऐप पर क्लास होगी जो कि डेढ़ घंटे की होगी, ठीक है, हम्म, नौ बजे से लेकर के साढ़े दस बजे तक, और फिर वही कल सुबह मुलाकात। हम्म, सुभाष, गेतराज, दुष्यंत, तेजस्वी टीचर, काफी लोगों के आंसर आए हैं। देखिए क्या बोला गया, स्पैरो, गौरैया, बर्ड्स और उसके बाद माइस, चुईया, ठीक है। इसके लिए जो सही जवाब होगा वो होगा आपके लिए, आपने क्या लगाया, आप लोगों ने क्या लगाया, क्या लगाया, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही लगाया, बी ऑप्शन एकदम सही, ठीक है। ये बाहर वाला जो हो जाएगा ये हो जाएगा बर्ड के लिए, बर्ड के अंदर सारी की सारी आ जाएंगी स्पैरो, स्पैरो गौरैया सारी बर्ड हैं, और माइस चुईया जो हो जाती है वो अलग हो जाती है, उनका इनसे कोई लेना देना नहीं है। तो बी ऑप्शन इसके लिए करेक्ट है, परफेक्ट आंसर है। चलिए अगला सवाल इकतीस नंबर स्क्रीन के ऊपर, थर्टी वन नंबर, चलिए खींचते रहिए फटाफट से।
चलिए जी देखें इसमें क्या है, पांच तीन एक कौन सी संख्या दिखाई गई, तो जो ऊपरी फसल पर दिखाई गई, ऊपरी फसल नहीं ऊपरी फलक पर। अरे इसे क्या हुआ है, टाइमर गड़बड़ा गया। <laughs> Two different position of a same dice are shown, which number will be at the top is six at the bottom. इसमें कॉमन क्या है देख लीजिए, पांच तीन, तीन कॉमन है, तो तीन, तीन के बाद एक, एक के बाद पांच, तीन के नीचे तीन आ जाएगा, वेरी गुड। तीन के बाद चार, चार के बाद दो, पांच का दो हो गया, एक का चार हो गया, तीन का अपोजिट क्या होगा, तीन का अपोजिट वो होगा जो यहाँ नहीं दिख रहा है, और वो क्या नहीं दिख रहा है, तीन के अपोजिट में छह नहीं दिख रहा है, तीन का अपोजिट छह होगा, ठीक है। तो छह का ही पूछा गया था, छह के अपोजिट में तीन या तीन के अपोजिट में छह, कुछ भी कह लीजिए। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, परफेक्ट आंसर है बी ऑप्शन। ये सी वाले कौन है, शॉर्ट गेमिंग गलत आंसर, तेजस्वी गलत आंसर, प्रभा देवी का सही आंसर है इकतीस का सी ऑप्शन। हम्म भाई छह निचले फलक पर है तो ऊपरी फसल पर कौन सी होगी, ऊपरी फलक पर क्या होगा, छह के अपोजिट पूछा जा रहा है, तो सिंपल सी बात है छह के अपोजिट में तीन होने वाला है, ठीक है, और तीन जो आया है वो बी ऑप्शन पे आया है, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब छह। हम्म अगला सवाल बत्तीस नंबर स्क्रीन के ऊपर है, थर्टी टू नंबर, चलिए लगाएं बत्तीस नंबर सवाल लगाएं। चलिए जी आइए देखें, देखो भाई, if a man starts from a point and rides four kilometre south, एक आदमी कहीं से चलना शुरू करता है, एक आदमी एक बिंदु से चलना आरंभ करता है और चार किलोमीटर दक्षिण की ओर सवारी से जाता है, तब वह बाएं मुड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक आदमी गया साउथ की तरफ, कितना गया, चार किलोमीटर, ठीक है। फिर उसके बाद अब यहां से ये क्या करता है, टर्न्स लेफ्ट, लेफ्ट का मतलब इस तरफ, ठीक है, लेफ्ट की तरफ मुड़ा और कितना गया, दो किलोमीटर, चलिए ठीक है। फिर again turns to his right and walks four kilometre, फिर राइट की तरफ मुड़ा, चार किलोमीटर गया, ठीक है। More towards which direction is he moving now, अब वो किस तरफ की तरफ जा रहा है, सिंपल सी बात है, वो नीचे की तरफ जा रहा है और नीचे का मतलब होता है साउथ डायरेक्शन, ठीक है। तो डी ऑप्शन साउथ इसके लिए बिल्कुल सही है, परफेक्ट आंसर है, राइट आंसर है डी ऑप्शन बिल्कुल सही, परफेक्ट आंसर, राइट आंसर, ठीक है। एक बार दोबारा से पढ़ लेता हूं। यदि एक आदमी बिंदु से चलना शुरू करता है, चार किलोमीटर दक्षिण की ओर सवारी जाता है, तब वह बाएं मुड़ता है और सवारी से दो किलोमीटर जाता है, ठीक है। वह अपने दाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर और जाता है। अब किस दिशा में जा रहा है, वो साउथ की तरफ जा रहा है, साउथ ही इसके लिए सही जवाब है। डी ऑप्शन जितने लोगों ने दिया, Tejaswi teacher, Guddu Kumar, Subhash, short gaming, Prabha Devi, है ना। चलिए अगला सवाल तैंतीस नंबर स्क्रीन के ऊपर, थर्टी थ्री नंबर, बहुत ही प्यारा सवाल स्क्रीन के ऊपर दिया है, सम्मानित तरीके से सवाल को लगाइएगा, बहुत ही अच्छा सवाल है। चलिए जी देखें इसमें क्या है, समझिएगा जरा क्वेश्चन को। Six person are sitting in a circle, छह लोग हैं जो कि एक सर्कल के अंदर बैठे हैं, ठीक है। तो छह लड़के एक वृत्त में बैठे हुए हैं, तो वृत्त आप कोई भी ले सकते हैं, सिंपल सा है, एक आपको सर्कल ले लेना है, ये लीजिए, ये हो गया आपका सर्कल, ठीक है। अब सर्कल लेने के बाद में क्या करना है वो समझिए। सर्कल लेने के बाद में ये देखिए सर्कल में छह लोग बैठे हैं, तो एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, ये छह लोग हो गए। A is facing B, A जो है वो बी को फेस कर रहा है, मतलब ए और बी जो होंगे वो कहीं ना कहीं आमने सामने बैठेंगे, ठीक है। A is facing B is to the right of E and left of C. देखो बी के लिए एक डेटा दिया गया क्या कि B is to the right of E, B जो है वो ई के तो राइट में है। देखो ये सब लोग अंदर की तरफ देख रहे हैं, पहली बात तो ये समझना, ठीक है। अब B is to the right of E, E के तो राइट में है बी, ठीक है। B is to the right of E, B is to the right of E and left of C, और सी के लेफ्ट में है, तो सी जो आ जाएगा वो यहां आ जाएगा नीचे, ठीक है। इसके बाद में A is facing B, A जो है वो बी को फेस कर रहा है, तो इसके सामने कौन होगा, ए होगा, ठीक है। C is to the left of D, C जो है वो डी के लेफ्ट में है, तो सी जो हो जाएगा वो कहां हो जाएगा, डी के लेफ्ट में, ठीक है। और F is to the right of A, A के राइट में कौन है, एफ है, ए के राइट में कौन है, एफ है। नाउ अब क्या होता है, देखो ये लोग तो सब लोग बैठ गए, अब होता क्या है, now D exchanges his seat with F, D जो है वो एफ के साथ में अपनी जगह बदलता है, ठीक है। तो जगह बदलने का मैटर जब आता है तो अब इसको हम लोग देखो कलर चेंज करके दिखाते हैं आपको, तुम्हारा थोड़ा सा देखें। अब क्या होता है कि मेरे भाई डी अपनी जगह से हटेगा, D exchanges his seat with F, D जो है एफ के साथ अपनी जगह बदलता है, मतलब कि डी आ जाता है यहां पर और एफ आ जाता है यहां पर, जगह बदल गया। एंड ई विद बी, और ई ने जगह बदली अपनी बी के साथ में, मतलब यहां पर आ गया बी और यहां पर आ गया ई, ठीक, ये हो गया। अब बोला गया who will be sitting to the left of D, D के who will be sitting left of D, D के लेफ्ट में कौन है, तो डी के लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, ए बैठा हुआ है। ए इसके लिए सही जवाब होगा, परफेक्ट आंसर होगा, जो आपके सी ऑप्शन पे विराजमान है। ये लीजिए सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसके लिए परफेक्ट आंसर है, राइट आंसर है सी, बिल्कुल सही, परफेक्ट आंसर, राइट आंसर। मतलब बैठा तो ए है लेकिन वो दिया किस पर है, सी ऑप्शन पे, तो सी ऑप्शन इसके लिए कतई बिल्कुल सही जवाब, परफेक्ट आंसर, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। पहली बार, हाँ सर जी पहली बार, ठीक है। तो बात समझ में आई, क्वेश्चन क्लियर हुआ। पूछा गया था ए के लेफ्ट में कौन बैठा है, वो सॉरी क्या पूछा गया था इसमें, who is sitting in the left of D, sorry D के लेफ्ट में अब कौन है, अब डी यहां पर है तो डी का लेफ्ट जो होगा वो इस तरफ होगा और डी के लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, ए बैठा हुआ है, तो ए इसके लिए बिल्कुल सही होगा, परफेक्ट आंसर होगा। ए के लेफ्ट में बी बैठा है और वो सॉरी डी के लेफ्ट में ए बैठा हुआ है और डी के राइट में पूछा जाता तो बी हो जाता, ठीक है, ये चीज है। हम्म आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल चौंतीस नंबर स्क्रीन के ऊपर है, थर्टी फोर नंबर, चलिए लगाएं चौंतीस नंबर सवाल, ये लीजिए स्क्रीन के ऊपर लगाएं चौंतीस नंबर, करिए। पहले एक इक्वेशन में इसे तब्दील कर लीजिए और उसके बाद लगाइए।
चलिए जी बढ़ते हैं। देखो सबसे पहले बोला गया था ये क्वेश्चन को हमें करना पड़ेगा बैलेंस। देखो ये है, ये है, ये है, ठीक है। तो डी जो है वो बड़ा है किससे, बी से। इसके बाद में क्या बोला गया था कि बी जो है वो छोटा है सी से, बी जो है वो छोटा है किससे, सी से। और बी के लिए एक और बात बोली गई है कि बी जो है वो बड़ा है किससे, एन से। बी जो है वो बड़ा है किससे, एन से, ठीक है। तो ये भी हो गया, बी छोटा है सी से, ये भी हो गया, डी बड़ा है बी से, ये भी हो गया। अब ये वाला रह गया, के जो है वो छोटा बराबर है एन से, एन कहाँ है, ये रहा, के मतलब एन जो होना चाहिए वो बड़ा बराबर होना चाहिए, एन जो है वो बड़ा बराबर है किससे, के से, किससे, के से, ये हो गया, ठीक है। ये तो बन गई आपकी इक्वेशन। अब देखते हैं, चेक करते हैं, डी बड़ा है एन से, देखिए डी बड़ा है, बिल्कुल सही है, डी बड़ा है एन से, बिल्कुल सही है, डी बड़ा है एन से। इसके बाद सी बड़ा बराबर है के से, सी बड़ा है, बड़ा बराबर है, बड़ा बराबर है, लेकिन समस्या ये आएगी कि बड़ा बराबर तो है लेकिन साथ के साथ इसमें बड़े का भी सिंबल है, अब इसको प्रायोरिटी पहले दी जाती है, ठीक है, तो इसलिए ये गलत होगा, केवल पहला वाला इसके लिए सही होगा, ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलोज, केवल पहला सही है, बी सही है सर, नहीं भाई बी ही तो गलत है, गुड्डू कुमार नहीं बी गलत है, केवल पहला वाला सही है भाई, कोई भी अपोजिट सिंबल नहीं आ रहा है। ऐसा होता है बेटा, प्रायोरिटी चेक करनी होती है, कहीं पर अगर ये वाला सिंबल आ जाए और ये वाला आ जाए तो पहली प्रायोरिटी इसे दी जाती है, इसे सेकंड प्रायोरिटी पे रखा जाता है, ठीक है, हाँ, तो इसीलिए इसको पहली प्रायोरिटी पे रखा जाता है और ये चीज पूछी नहीं गई है। अगर ये सिंपल इतना पूछता कि सी जो है वो बड़ा है के से, तो ये सही हो जाता, फिर इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आनी थी, तब ये सही होता, ठीक है, ये चीज है। चलिए अगला सवाल 35 नंबर स्क्रीन के ऊपर है, 35 नंबर, चलिए लगाएं 35 नंबर सवाल स्क्रीन के ऊपर, ये लीजिए 35 नंबर करें।
चलिए जी देखें, बढ़ते हैं। बोला गया था what is the angle between minute and hour hand at twelve twenty, बारह बज के बीस मिनट पर कितने डिग्री का कोण होगा। वो फॉर्मूला आपको पता ही है, eleven by two into M minus thirty into H, H कितना है बारह, ठीक है, बस इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। दो से ये गया कितनी बार, दस बार, और दस इंटू ग्यारह ढाई कितना होता है एक सौ दस माइनस बारह तिया कितना होता है छत्तीस, कितना हो जाता है तीन सौ साठ। तीन सौ साठ में से एक सौ दस घटा दीजिए, तीन सौ साठ में से एक सौ दस घटा दीजिए, आंसर आ जाएगा निकल के। जी हाँ, तीन सौ साठ में से यह डिफरेंस लिया जाता है, ये एग्जैक्टली देखा जाए तो डिफरेंस होता है, ठीक है। तीन सौ साठ में से एक सौ दस जाता है, कितना बचता है ढाई सौ, कितना बचता है ढाई सौ। अब टू फिफ्टी निकल के आया, अब आप देखेंगे टू फिफ्टी तो कहीं ऑप्शन में दिया नहीं है, तो क्या ये गलत है? नहीं, ये गलत नहीं है। अब है क्या, कभी भी एक सौ अस्सी से वैल्यू अगर ऊपर निकलती है तो बहुत बार मैंने बताया है इस वैल्यू को तीन सौ साठ में से माइनस किया जाता है। तीन सौ साठ में से दो सौ पचास को आप माइनस करिए, ठीक है, अपने आप आपके सामने सही आंसर निकल के आ जाएगा। तीन सौ साठ में से जब ढाई सौ जाता है तो बचता है एक सौ दस, तो वन वन जीरो जो है वो इसके लिए बिल्कुल सही होगा, जो बी ऑप्शन पे दिया हुआ है। ये लीजिए, बी ऑप्शन परफेक्ट आंसर है, राइट आंसर है बी ऑप्शन। हाँ ढाई सौ सर, ढाई सौ नहीं होगा बेटा, ढाई सौ को तीन सौ साठ में से माइनस किया जाएगा तब दो एक सौ दस निकल के आएगा, एक सौ दस इसका सही जवाब है। प्रमोद पाल, प्रमोद पाल द्वारिकापुरी से, हम्म, गुड्डू कुमार, मुफ्तू सब एस बी पी टी। चलिए बात समझ में आई क्या है इसका, एक सौ दस सही जवाब होगा, परफेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल छत्तीस नंबर स्क्रीन के ऊपर है, थर्टी सिक्स नंबर, चलिए लगाएं छत्तीस नंबर सवाल स्क्रीन के ऊपर, ये लीजिए करिए।
चलिए जी आइए देखा जाए जरा इसके अंदर क्या हो रहा है, समझिए जरा क्वेश्चन को। देखो, सम किंग्स आर एम्परर, कुछ किंग्स जो हैं वो एम्परर हैं, सम किंग्स आर एम्परर, ठीक है, सम किंग्स आर एम्परर और no ruler is a king, no कोई भी रूलर जो है वो किंग नहीं है, no ruler is a king, no ruler is a king, ठीक है। अब बोला गया है सबसे पहले उसके अंदर no ruler is an emperor, कोई भी रूरल जो है वो एम्परर नहीं है। और एटलीस्ट, देखो एटलीस्ट कभी भी लगा हो तो इसको कोई मतलब नहीं है इसका, सम से पढ़ो, सम रूलर आर एम्परर, कुछ रूरल जो है एम्परर हैं, बिल्कुल गलत बात है, सम रूरल आर एम्परर नहीं है। और नो रूलर इज एम्परर, कोई भी रूलर जो है सम रूलर आर एम्परर गलत, ठीक है। अब वैसे पहली बात तो एक है, पता है क्या, एक में नो आया एक में सम आया, रूलर एम्परर रूलर एम्परर, इन दोनों में उठा करके आइदर लगेगा। हम्म, सी ऑप्शन आइदर इसके लिए बिल्कुल सही होगा, परफेक्ट आंसर होगा। एक है गलत एक है सही, दोनों में लगेगा आइदर, सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम है, आइदर और लगेगा इसके अंदर। जी हाँ, हम्म, क्योंकि हो भी सकते और नहीं भी, हाँ बिल्कुल, इसके लिए बिल्कुल सही जवाब जो लगेगा वो आइदर लगेगा, या तो पहला या दूसरा अनुसरण करता है। जी हाँ, अगला सवाल सैंतीस नंबर, जी हाँ दोस्तों थर्टी सेवन नंबर स्क्रीन के ऊपर है। क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ के उसके बाद करिएगा, ये लीजिए करिए।
चलिए अब इसमें क्या हुआ यार, हर क्वेश्चन को ही बैठ जाओगे तो कैसे काम चलेगा भाई, कुछ तो बताना पड़ेगा। हम्म देखो कितना आसान क्वेश्चन था कि एक महिला की ओर इशारा करते हुए एक आदमी ने कहा, कोई एक आदमी है, ये लीजिए ए डी एम आई आदमी, एक महिला की ओर इशारा कर रहा है, महिला, M A H I L A महिला, ठीक है। क्या बोलता है कि इसका इकलौता भाई का पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, ठीक है, मेरी पत्नी, मेरी पत्नी का भाई, पहले तो इसकी पत्नी और पत्नी का कोई ना कोई भाई, पत्नी का भाई का मतलब हो गया मेरा साला, ठीक है। तो क्या बोला गया, उसके इकलौते भाई का पुत्र, इसके जो ये महिला जो है इसके इकलौते भाई का पुत्र, इस महिला के इकलौता जो भाई है और उस भाई का जो पुत्र है, इकलौते भाई का जो पुत्र है, ठीक है, इस महिला के इकलौते भाई का जो पुत्र है वो मेरी पत्नी का भाई है, मेरी पत्नी का भाई है। मतलब क्या ये लड़का और ये नीचे वाला लड़का, ये दोनों एक ही आदमी है। कौन? ये और ये, ये दोनों एक ही हैं, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि <clears throat> इसके इकलौते भाई का पुत्र, इसके इकलौते भाई का पुत्र, ठीक है। तो भाई के पुत्र का मतलब ये हो गया, भाई का पुत्र जो है वो मेरी पत्नी का भाई है। तो ये आदमी जो मेरी पत्नी का भाई है, ये यही इंसान है जो ये है, ठीक है। अब इसके कोई ना कोई रहे हैं पिताजी, और पिताजी की कोई ना कोई रही है बहन जी, ठीक है। तो अब क्या पूछा गया है, ठीक है, वो हो गए इसके पिताजी और वो हो गई उसकी पिताजी की कौन, बहन जी, ठीक है। चलो अब पूछा गया है महिला आदमी का संबंध बताइए, कौन सी महिला, ये महिला और ये आदमी, एक तरीके से ये इसकी लग जाएगी, मैं कह सकता हूं कहीं ना कहीं बुआ सास। कौन लगेगी? बुआ सास, जी हाँ। अब बुआ सास के लिए ऑप्शन आपको देखना पड़ेगा कि क्या है, ससुर की बहन, हाँ ये लगा सकते हैं आप, ये लीजिए। बुआ सास के लिए सबसे अच्छा ये है, बुआ सास से भी बढ़िया ये लगा लीजिए, ये ऑप्शन सबसे बढ़िया रहेगा इसमें, ठीक है। क्या? Sister of father in law, ये ससुर की बहन है, बिल्कुल सही बात है। ये हो गया मेरा साला, साले के पिताजी को क्या बोलूंगा, ससुर, और ये ससुर हैं और ये ससुर की बहन है, ठीक है। तो आदमी महिला से संबंध पूछा जा रहा है, तो आदमी महिला का कौन है, सिंपल सी बात है कि मेरे ये कौन लगेंगी, मेरी ये लगेंगी मेरी क्या कहते हैं बुआ सास, ठीक है। तो बुआ सास के लिए बढ़िया बोल सकते हैं हम ससुर की बहन, ठीक है। तो ससुर की बहन बिल्कुल सही है, इसके लिए परफेक्ट आंसर रहेगा, राइट आंसर है। सर कम समझ में आ रहा है, अच्छा चलिए ये क्वेश्चन, हाँ अब आई बात समझ में।
ये बात अब आ गई समझ में। अब अगर कोई क्लियर ना हो, कोई दिक्कत हो तो अब पूछिए आप। हम्म, ये आदमी, आदमी की वाइफ, वाइफ का भाई, अब वाइफ का जो भाई है और ये आदमी जो है ये एक ही आदमी हो गए, ठीक है। तो भाई का जो मेरा साला है, साले के पिताजी को मैं क्या बोलूंगा? ससुर। और ससुर की बहन को क्या बोलूंगा? ससुर की बहन को बोलूंगा बुआ सास। अब बुआ सास ऑप्शन में दिया नहीं है तो sister of father in law दे रखा है, ये भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए अगला सवाल स्क्रीन के ऊपर अड़तीस नंबर, चलिए लगाएंगे थर्टी एट नंबर क्वेश्चन। ये लीजिए, ज्यादा देर के मामला रह नहीं गया है, बयालीस हो चुका है, खींचते रहिए सवालों को। हम्म, चलिए अब ये क्वेश्चन देखिए इसका, चलो एक बार फिर से टाइमर खोल रहा हूं, करो एक बार कोशिश करो। प्रभा देवी कह रही हैं ट्वेंटी फोर होना चाहिए, चलो एक ने तो आंसर दिया कम से कम है। और राजा भट्टाचार्य कह रहे हैं सर ऑप्शन सी होना चाहिए। प्रमोद पाल कह रहे हैं सी ऑप्शन होना चाहिए। बारह बारह वाले ज्यादा लोग हैं, एक जना है चौबीस वाला। क्वेश्चन को समझिए, देखिए क्वेश्चन को देखो, मैं एक बार टाइमर रोकता हूं, मेरी बात सुनो। पहले क्वेश्चन की ना एक आउटलाइन ड्रॉ किया करो, भूमिका क्या कह रहा है कि एक पिता अपनी पुत्र से कहते हैं, एक पिता अपने पुत्र से कहते हैं कि जब तुम पैदा हुए थे तो मेरी आयु तुम्हारी वर्तमान आयु के तीन गुना थी। बात समझिए क्वेश्चन को, वो कहना क्या चाह रहा है कि जब तुम पैदा हुए थे तो मेरी आयु तुम्हारे वर्तमान आयु के तीन गुना थी, वर्तमान आयु के तीन गुना थी। कब? जब तुम पैदा हुए थे तब, ठीक है। आयु तीन गुना थी। पिता की वर्तमान आयु जो है वो अड़तालीस वर्ष है। देखिए कितनी बढ़िया बात दे रखी है, क्वेश्चन में साफ लिखा भी हुआ है कि पिता की जो वर्तमान आयु है वो कितनी है, अड़तालीस वर्ष है। सिंपल सी बात है। अब आज जब अड़तालीस वर्ष है तो सिंपल सी बात है कि ये सोलह तीन अड़तालीस या बारह चौक अड़तालीस, ये बारह साल पे पैदा हुए लड़का हो होगा आज के टाइम पे बारह साल का होगा। सुनो मेरी बात, सन सन कितने का होगा, बारह का, ठीक है। तो अब जब ये लड़का, तो आज के टाइम पर ये बारह के हैं और इसके जो फादर हैं वो कितने के हैं, अड़तालीस के हैं। बात समझना, आज ये मान लीजिए इनका सन है बारह का और पिताजी हो गए अड़तालीस के। अब जब ये लड़का पैदा हुआ था, ठीक है, तो जब ये लड़का पैदा हुआ मतलब जीरो साल का, ठीक है, तब बोला गया जब कि जब तुम पैदा हुए थे तो मेरी आयु तुम्हारी वर्तमान आयु के तीन गुना थी। वर्तमान आयु के तीन गुना थी मतलब जब तुम पैदा हुए थे तब मैं छत्तीस साल का था। सिंपल सी बात है कि जब तुम पैदा हुए, ये तब का है जब ये पैदा हुआ तब का, ठीक है, जब तुम पैदा हुए, जब ये लड़का पैदा हुआ तब ये जीरो साल के थे, पिताजी थे छत्तीस साल के, ठीक है। यही तो बोला गया कि तुम्हारी वर्तमान आयु के, वर्तमान आयु के तीन गुना थी, वर्तमान आयु के तीन गुना थी, कितनी थी, तीन गुना थी। कब, जब तुम पैदा हुए थे तब, मतलब बारह तिया छत्तीस। तो आज जब ये छत्तीस के हैं तो बारह साल, जब ये लड़का बारह साल बढ़ गया तो बारह साल पिताजी भी तो बड़े होंगे, पिताजी हो गए अड़तालीस के। तो आज की हो गई ये कहानी और पहले की हो गई ये कहानी, ठीक है। तो चार साल पहले लड़के की आयु क्या थी, सिंपल सी बात है, चार साल पहले लड़के की आयु जो रही होगी वो मात्र आठ वर्ष रही होगी। एट ईयर्स इसके लिए सही जवाब है, परफेक्ट आंसर है, जो मुझे नहीं लगता कि किसी ने भी दिया है, not even a single candidate. हाँ, नवीन जहांगीर ने दिया है आठ आंसर, लेकिन बाद में इन्होंने आंसर बारह भी कर दिया, ये बात भी है, ठीक है। क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन वो कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन आपके सामने है, पूरा खोल दिया है मैंने। अब इसमें कोई बात अगर क्लियर ना हो रही हो तो पूछिए। एक पिता अपने पुत्र से कहते हैं कि जब तुम पैदा हुए थे, जब तुम पैदा हुए थे, ठीक है, तो मेरी आयु तुम्हारी वर्तमान आयु के तीन गुना थी। वर्तमान में तुम कितने के हो, बारह के, तो बारह तिया ये कितने के हो गए, छत्तीस के। तो जब ये पैदा हुआ था तब ये थे जीरो के और ये थे छत्तीस के। आज की तारीख में ये बारह साल बड़ा हो गया, तो जब ये बारह होंगे तो पिताजी भी तो बारह साल बड़े हुए होंगे, तो ये छत्तीस से अड़तालीस पे पहुंच गए, ये जीरो से बारह पे पहुंच गया। तो आज के टाइम पर लड़का हो गया बारह का और पिताजी हो गए अड़तालीस के। अब पूछा गया है लड़के की उम्र चार साल पहले पूछी गई है, तो आज की टाइम में जब बारह है तो बारह में से चार घटेगा, कितना निकल के आ जाएगा, आठ आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए इसका एट बिल्कुल सही है, परफेक्ट आंसर है एट एकदम। ठीक, बात समझ में आई? चलिए समझ गए गुरुजी। चलिए अगला सवाल उनतालीस नंबर स्क्रीन के ऊपर है, थर्टी नाइन नंबर। चलिए लगाएं उनतालीस नंबर सवाल, ये लीजिए। अब क्वेश्चन बहुत आसान था, लेकिन वही है कि हमने करने की अच्छे से कोशिश नहीं करी या समझा नहीं, कोशिश करी लेकिन समझा नहीं सवाल को अच्छे से।
देखो इसमें क्या है, देखो G R A D G R A D G R A D G R A D G R A D सब में कॉमन दिया है। इसके बाद आई है, आई है, यू है, आई है, यू है, ठीक है। तो आई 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 सबके अंदर कॉमन है। आई के बाद क्या है, एन है। आई के बाद क्या है, ई है। आई के बाद क्या है, एन है, ठीक है। तो यू वाले तो जाहिर सी बात है, यू के बाद इसमें ए है, यू के बाद इसमें ए है और ये ये रहा, ठीक है। चलो आई वाले ही पहले निपटा लेते हैं, ठीक है। आई के बाद इसमें ई, ए, ये देखो एन ई आया तो ये तो हो गया सबसे पहले, एन आया इसमें और आई के बाद एन इसमें, एन के बाद ये ई, ये हो जाएगा दूसरे पर, ये हो जाएगा तीसरे पर, ठीक है। अब यू पर आ जाओ, यू के बाद ए, यू के बाद ए, ए के बाद टी, ए के बाद एल, तो ये हो जाएगा चौथे पर और ये हो जाएगा पांचवें पर, ठीक है। तो क्या पूछा गया था, थर्ड वर्ड पूछा गया था, तो तीसरा वर्ड जो होगा, एक मिनट, थर्ड वर्ड डिक्शनरी के अकॉर्डिंग, तो तीसरा वर्ड जो डिक्शनरी के अकॉर्डिंग हो जाएगा वो हो जाएगा ग्रेडिंग, ग्रेडिंग हो जाएगा। इसके लिए बिल्कुल सही जवाब डी ऑप्शन। राजा का आंसर एकदम सही है, नवीन जहांगीर का आंसर गलत है, प्रमोद पाल का आंसर सही है, ठीक है। प्रभा देवी गलत हो गया, ई ऑप्शन दिया था, काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने मैसेज देख लिया है। चलिए चालीस नंबर सवाल स्क्रीन के ऊपर है, चलिए लगाएंगे चालीस नंबर सवाल, करिए। चलिए देखें, इसमें भी देखो वही पूछा गया है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो एन ए आया, तो ए आते ही नौसिया, ये सबसे पहले हो गया पहले नंबर पे, ठीक है। बाकी सबके अंदर क्या है, देखिए N O N O N O, ठीक है, और एन ओ। एन ओ के बाद क्या है, जेड, एन ओ के बाद क्या है, एस एम आर। यहीं से ही सारी चीज पत्ते क्लियर हो जाएंगे एकदम कि क्या होने वाला है। सबसे पहले हो जाएगा एम, N O P Q R R, फिर उसके बाद एस और उसके बाद आखिरी में जेड, पांचवें नंबर पे, ठीक है। तो क्या पूछा गया था इसमें? तीसरा वर्ड, तीसरा वर्ड हो जाएगा नॉर्मल। जी हाँ, नॉर्मल हो जाएगा। ई ऑप्शन इसके लिए सही है। नवीन जांगीर, राजा भट्टाचार्य, युगमान, है ना, प्रमोद पाल, द्वारिकापुरी, बहुत बढ़िया। प्रभा देवी, अब की बार आंसर सही गया है, ठीक है। चलिए इकतालीस नंबर सवाल, इकतालीस नंबर स्क्रीन के ऊपर है, इकतालीस नंबर। चलिए लगाएं इकतालीस नंबर, करिए फटाफट से। ज्यादा देर का मामला रह नहीं गया है, कम से कम ये वाला सेट तो कंप्लीट कर ही लीजिए, मेरा मानना ये है। चलिए 45 तक है इस वाले सेट में ना, चलो 45 तक निपटा लो इसे, है ना, करें। सर मैं पहली बार आपकी क्लास में आया हूं, चल के लिए पूरी reasoning होगी सर? chsl के लिए ऋतिक रोशन सिंह, हाँ भाई पूरी होगी। एक तारीख से नया बैच स्टार्ट, वो तीन तारीख, तीन तारीख मंडे से नया बैच स्टार्ट होने जा रहा है यहीं पर ssc GURU पर, तो आप सभी लोग आप उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल बेसिक से reasoning पढ़ाया जाएगा। जी हाँ, देखो लाफ्टर दिया था, अब लाफ्टर के लिए लाफ्टर के अंदर क्या नहीं दिया है, लाफ्टर के अंदर से क्या नहीं बन सकता, ये देखिए ग्रंट नहीं बन पाएगा। ग्रंट इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि इसके अंदर क्या नहीं है, देखो जी आर यू है, लाफ्टर के अंदर कहीं पर भी एन नहीं आ रहा है और इसके अंदर एन आ रहा है, तो डी ऑप्शन ही तैयार नहीं हो सकता। वही पूछा गया था कौन सा नहीं बन सकता है, ठीक है, एन नहीं है, बिल्कुल एन नहीं है, इसलिए ग्रंट नहीं बन पाएगा, ठीक है। चलिए बयालीस नंबर बताइए, 42 नंबर स्क्रीन के ऊपर है, बयालीस नंबर करिए 42। तो जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहें तीन तारीख मंडे, डेट नोट कर लीजिए, थ्री मंडे का दिन है, तीन तारीख को, थर्ड ऑफ जनवरी, ठीक है, 2022, 2022, ठीक है। तो तीन जनवरी 2022 से न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है जो 8 पीएम हुआ करेगा ssc GURU पर, ssc GURU पर। तो ssc GURU पर आप सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं रात को आठ बजे, तीन तारीख मंडे वाले दिन जनवरी 2022 से नया बैच स्टार्ट होगा 8 पीएम ssc GURU, यहीं पर ही इसी चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट, जो बच्चे चाहें अटेंड कर सकते हैं।
देखिए अब इसमें क्या है, इससे क्या नहीं बन सकता है। देखो इससे नहीं बनेगा तो गुड नहीं बन सकता है। क्यों नहीं बनेगा गुड? क्योंकि गुड के अंदर G double O D, psychology के अंदर कहीं पर भी डी नहीं आ रहा है और गुड के अंदर डी दे रखा है, तो इसलिए गुड बन नहीं बन सकता है, बाकी सब कुछ बन के तैयार हो जाएगा। हम्म चलिए अगला सवाल 43 नंबर स्क्रीन के ऊपर है, 43 नंबर। चलिए लगाएं 43 नंबर सवाल, ये लीजिए स्क्रीन के ऊपर, करिए। सर मेरे reasoning में chsl में 23 सही हुए थे बट क्वांट में अच्छा नहीं कर पाए। ओ हो हो। Praveen music present, sir SSC CGL का फॉर्म कब आएंगे 2022 में? बेटा कैलेंडर आ तो गया है, आप कैलेंडर देखिए, कैलेंडर आ चुका है ssc का, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के देखिए, सारी चीजें उसमें दे रखी हैं। कैलेंडर देख लीजिए, पूरे ईयर का कैलेंडर दे रखा है उसमें। चलो आओ देखें इसमें क्या हो रहा है। कभी भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है ना, सबसे पहले ये देखा करो टोटल इसमें लेटर है कितने विद ब्लैंक्स के, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19, 19 है। तो 19 का मतलब ये हो गया कि कहीं ना कहीं कि ऐसे हो सकता है कि चार चार में ब्रेक किया गया हो, है ना। देखो एक चीज समझ में आ रही है, A A B B, A A B B, A A B B, A A B B और फिर ए ए बी, इतना रह गया, ठीक है। ये देखो बन गया सेट आराम से। तो A A B B A, A A B B A, A A B B A आपको दिया हुआ है ए ऑप्शन पे, ये लीजिए ए ऑप्शन ही इसके लिए करेक्ट आंसर है, परफेक्ट आंसर है ए ऑप्शन, ये लीजिए बिल्कुल सही जवाब ए ऑप्शन, बिल्कुल सही परफेक्ट आंसर, बहुत ही बढ़िया, very good, keep it up, बहुत अच्छे। चलिए अगला सवाल 44 नंबर स्क्रीन के ऊपर, ये लीजिए 44 नंबर, करिए लगाएं।
चलिए जी देखें इसमें क्या हो रहा है भाई, A B B G T P O G, ठीक है, फिर उसके बाद फिर दोबारा से A B B G T P O G, ठीक है, फिर ए बी बी जी, ये चीज है, ठीक है, A B B G T P O G, A B B G T P O G और उसके बाद ए बी बी जी, ठीक है। तो B A P G, B A P G बिल्कुल सही है इसके लिए, जो ए ऑप्शन पे विराजमान है, ये लीजिए ए ऑप्शन बिल्कुल सही है इसके लिए, परफेक्ट आंसर है, राइट आंसर है A option B A P G. जी हाँ, ए बिल्कुल सही है, प्रमोद पाल बहुत बढ़िया, युगमान, ऋतिक रोशन है ना, सिंह बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। अगला सवाल स्क्रीन के ऊपर, चलो यही वाला लास्ट क्वेश्चन करते हैं 45, इसके बाद नया सेट शुरू होने जा रहा है, तो नया सेट शुरू ना करके यहीं पर ही क्लास को अंत करेंगे, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर दिया है, थोड़ा सा जूम कर दूं बताओ तो, चलो जूम कर दिया है, आराम से करो। ऑप्शन है 6 7 8 9, ट्रायंगल बताने हैं 6 7 8 और 9, ऑप्शन दिए हुए हैं 6 7 8 9, करो। चलिए जी ये लीजिए, इसमें क्या है देखें, बताया आप लोगों ने आंसर इसमें, हाँ कुछ ने दिया ए 6 9, अलग अलग आंसर आए हैं। देखो सबसे पहले देखो ये बन रहा पहला ट्रायंगल, ये दूसरा ट्रायंगल, ये तीसरा ट्रायंगल, ये चौथा ट्रायंगल और ये पांचवा ट्रायंगल। तो सबसे पहले पांच तो यही हो गए आपके पास सिंगल ट्रायंगल, ठीक है, पांच यही हो गए आपके पास सिंगल ट्रायंगल।
अब वो ट्राइंगल्स गिनने हैं जो अलग से मिला करके बन रहे हैं, या तो वो वाले, ठीक है। तो देखिए जरा मिला करके कौन कौन से ट्राइंगल बन रहे हैं और वो लिख करके भेजिए। ये पांच तो मेरे भी बन रहे हैं और उसके बाद एक बिग वाला बन रहा है, ठीक है। ये तो मेरे भी बन रहे हैं, मुझे भी साफ साफ दिखाई दे रहे हैं, पांच और एक छह ये वाले हैं, ठीक है। अब इसके बाद में जो ट्राइंगल बन रहे हैं वो आपको बताने हैं, किसी के सात, किसी के आठ, किसी के नौ, नौ वाले भी आंसर आए हैं ना, तो बताए। अब बताइए जरा कौन कौन से बन रहे हैं, नंबरिंग डली है, नंबर जोड़ करके बताइए। जैसे आपको मान लीजिए एक और दो मिला के बन रहा है तो बोल दो सर एक और दो से बन रहा है, तीन और पांच से मिल रहा है तो सर तीन और पांच से मिल रहा है। बताओ कौन कौन से ट्राइंगल मिल रहे हैं, जरा मैं भी देखूं कौन कौन से और बन रहे हैं। हम्म, अपना ऑप्शन सी ऑप्शन, अच्छा आठ भी कह रहे हैं कुछ लोग, है ना। बताएं, चलिए खुल के बताएं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बताएं जो बताना है खुल के बताएं, कौन कौन से ट्राइंगल और बन रहे हैं। जैसे देखो ये दो और तीन मिला के कह रहे हैं, है ना बेटा। पहली बात तो ये दो और तीन को मिला के नहीं बनेगा, ट्राइंगल जो बनेगा वो दो तीन चार पूरा मिला करके बनेगा। कौन सा मिलेगा? दो तीन और चार को मिला के। यही चीज मैं देखना चाह रहा था कि क्या बताते हो। दो तीन चार ये पूरा ऐसे बनेगा ना, तो इसमें तो तीन आएंगे ना, ये चीज है इस तरीके से। चलिए और बताएं, और कौन से बनने हैं जरा बताएं। हम्म, एक बना वाला, बना वाला पहले ही लिख लिया, ये एक बिग पहले ही लिखा हुआ है, ठीक है। हाँ, तो पांच छह सात, सात ट्रायंगल बने हैं अभी तक तो, ठीक है। हाँ, छह का ऑप्शन कटा है। आप बताइए आठ और नौ वाले कौन थे, जरा हम उनसे जरा बात करें। ऋतिक रोशन भाई और युगमान, युगमान और ऋतिक रोशन भाई आप ही बता सकते हो, बताओ कि सातवां और आठवां ट्रायंगल कौन सा बनना है। मतलब सात तो हमारे बन गए, खैर आठवां और नौवां ट्रायंगल कौन सा बनना है हमें भी दिखाओ जरा, हम भी देखें। हम्म, बताएं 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 कौन सा है। हम्म, एक कह रहा है दो और पांच को मिला के, वाह, दो और पांच को मिला करके भी ट्रायंगल बनना है, गुड। ये कैसा ट्रायंगल बनना है भाई, ये देखो चार पांच और एक और चार, चार पांच और एक और चार है, ये कैसा ट्रायंगल बना रहे हो भाई? चार पांच एक और चार, ना भाई ये कोई ट्रायंगल थोड़ी नहीं है, तो पैरेललोग्राम टाइप का बनना है। तुम इसको जोड़ने के बनाना चाहो तीन पांच से, ना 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 ना, कुछ भी मतलब है सर। पहली बार तो reasoning क्लास ले रहा हूं सर, इस बार तो reasoning थोड़ा सर, पहली बार reasoning ले रहा हूं सर। अच्छा पहली बार ले रहे हो इसी वजह से ये हो रहा है, चलो कोई दिक्कत नहीं है भाई, इसमें इतने ही बनेंगे, ठीक है। हम्म, और ट्रायंगल इसके अंदर बनाने की कोशिश भी मत करिए क्योंकि बन भी नहीं रहे हैं, ठीक है। फालतू में दिमाग खपाना हो तो बिल्कुल खपा सकते हो, हमें किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मेरे से अगर आप पूछें तो वाकई में इसमें इतने ही ट्रायंगल बन रहे हैं और इतने ही बेसिकली ट्रायंगल हैं भी इसमें, ठीक है। हम्म, बताइए और किसी का बन रहा हो तो कोई बता दें भाई। हम्म, लेकिन गुरु बन तो रहा है इसमें कोई ना कोई एक, रुक जाओ चेक करने दो। चलो हाँ देखो एक ट्रायंगल आप ये ले सकते हो। देखो जो दो ट्रायंगल आपको जो मुझे जो नजर आ रहे हैं वो ये और आ रहे हैं। यहां से आप शुरू करिए, ये जाइए, फिर उसके बाद यहां जाइए और उसके बाद ये जाइए। ये ट्रायंगल एक आपका नहीं लिया गया है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। और दूसरा कौन सा, यहां पर आइए, फिर यहां तक जाइए और उसके बाद यहां तक चले जाइए, ठीक है। ये दो ट्रायंगल आपके ये वाले और बनेंगे, ठीक है। जैसे एक आप कह सकते हैं एक दो तीन चार से मिला करके जो बन रहा है, और एक जो बन रहा है वो बन रहा है दो तीन चार पांच से मिला करके, ठीक है। अब ये आपके टोटल नाइन बन जाएंगे, नाइन ही इसका सही जवाब है, नाइन परफेक्ट आंसर है, राइट आंसर है। जी हाँ, नाइन बन रहे हैं, दो और बन रहे हैं नवीन भाई यही, अच्छा इसके बाद में दो और बन रहे हैं, नहीं यही नौ बन रहे हैं। अब रेगुलर क्लास का करूंगा, बिल्कुल रेगुलर क्लास अटेंड करिएगा। कल ये कल भी ये वाली क्लास ऐसी ही चलेगी, ठीक है। चलो टाइम अप हो चुका है भाई काफी, ठीक है। फटाफट से जल्दी से यहां से निकलते हैं हम लोग और फटाफट से ऐप पर पहुंचते हैं। ऐप पर भी पहुंचिए सभी लोग, जो बच्चे नए हैं ऐप पर आ सकते हैं, ठीक है। ऐप पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास चलती है, ठीक है, कोई भी उसे अटेंड कर सकता है। सिंपल क्वेश्चन नहीं करना, फ्री अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लो, ठीक है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद में प्रोफाइल अपनी बना लेना उस पर, ठीक है। और उसके बाद में ऊपर फ्री लाइव क्लास का ऑप्शन आता है, जैसे अंदर आओगे उसमें आएगा फ्री लाइव क्लास। जैसी फ्री लाइव क्लास के ऑप्शन पे जाओगे मेरी क्लास चलती हुई मिल जाएगी, ठीक है। उसको देखने के लिए कोड लगेगा अर्पित वन, कोड लगेगा क्या, अर्पित वन। उसमें जब जाओगे तो वो कोड मांगेगा, तो कोड दे देना उसे अर्पित वन। ये मैं आपको दिए जा रहा हूं, आराम से कोड लगा करके सभी लोग आ जाइए, वहां पर बढ़िया तरीके से क्वेश्चन कराए जाते हैं, सभी लोग अटेंड कर सकते हैं, ठीक है भाई। चलो बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों का आने के लिए, थैंक यू सो मच। मुलाकात हो रही है तुरंत नाइन पी एम ऐप पर। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।